नमस्कार, स्वागत है आपका Spotlight Haryana में एक और शख्सियत के साथ इस बार हम हाजिर हैं। शख्सियत हालांकि ये पहली बार नहीं है जो हमारे साथ हैं, शिक्षा मंत्री कंवरपाल जी की हम बात करें, लेकिन कंवरपाल जी के पास आना हमारे पास एक मकसद के साथ है, वो इसलिए क्योंकि शिक्षा से जुड़े और शिक्षा विभाग से जुड़े इतनी बातें हो रही हैं, इतना कुछ विपक्ष द्वारा भी बोला जा रहा है, तरह तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं, तो आ, कहीं ना कहीं ये बनता है कि हम सीधे कंवरपाल जी से पूछें कि आखिर माजरा क्या है, क्यों ऐसी आ, क्यों ऐसा आ, कह कहें कि आरोप लग रहे हैं या इस तरह का तनाव का माहौल बनाया जा रहा है। सबसे पहले हम उनका स्वागत करेंगे। बहुत बहुत स्वागत कंवरपाल जी। पहले तो हम टैब की बात करते हैं कि बहुत आ, कह सकते हैं कि स्कूली बच्चों के लिए खुशखबरी है कि आप बच्चों को टैब बांटने जा रहे हैं। बहुत दिनों से वो इंतज़ार कर रहे हैं, तो कितना बांटे जाएंगे, किन किन क्लासेस को बांटे जा रहे हैं, क्या कुछ है बताइए।
देखिए, अभी पाँच तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी रोहतक एमडी यूनिवर्सिटी में इसकी शुरुआत करेंगे और उसी दिन पूरे प्रदेश में जितने भी हमारे एजुकेशन ब्लॉक हैं सभी एजुकेशन ब्लॉक पे ब्लॉक पे टैब बांटे जाएंगे और उसी दिन तीन लाख जो विद्यार्थी हैं उनको टैब देने का काम करेंगे।
हम्म जी। अच्छा। तीन लाख।
और उन सभी प्रोग्रामों में हमारे सभी विधायक, हमारे सभी विधायक, सभी सांसद, सभी विधायक का मतलब सभी पार्टियों के नब्बे के नब्बे विधायक, हाँ सभी विधायक, सभी सांसद और जिला उपायुक्त भी इसमें शामिल हो सकते हैं।
किन किन क्लासेस के बच्चों को? हाँ। अच्छा अच्छा,
और इसमें दसवीं और बारहवीं को हम टैब देंगे और उस दिन तीन लाख टैब हम बच्चों को देंगे।
अच्छा अच्छा, ऑफ कोर्स,
ग्यारहवीं को इसलिए नहीं अभी है क्योंकि ग्यारहवीं क्लास में भी बच्चे नहीं हैं अभी, जैसे ही दसवीं का रिजल्ट आएगा तब वो ग्यारहवीं में आएंगे और इस महीने के लास्ट तक हम सभी पाँच लाख बच्चों को टैब दे देंगे।
हाँ,
हो सकता है कि कुछ संख्या बढ़ सकती है, वो पिछला डाटा है हमारा जो पाँच लाख का है,
अच्छा, पाँच लाख मतलब कौन कौन सा उसमें वही दस गया हाँ और बारहवीं, ओके, हम्म हम्म हम्म
पाँच लाख में दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं तीनों, तो ग्यारहवीं के भी स्टूडेंट आए नहीं, तीन लाख में इसमें बांट देंगे, इस महीने में दो लाख हमारे पास और आ जाएंगे और हम बांट भी देंगे, तो ग्यारहवीं के स्टूडेंट बढ़ भी सकते हैं थोड़े, तो अगर बढ़ेंगे तो और टैब खरीद लिए जाएंगे और उनको भी टैब उपलब्ध कराएंगे।
हम्म जी। टैब तो सर आप बांट रहे हैं और ये अच्छी बात है, हम टेक्नोलॉजी की तरफ बच्चों को आगे बढ़ा रहे हैं, उनको प्रोत्साहित कर रहे हैं, लेकिन इंटरनेट की सुविधा भी तो उस हिसाब से प्रोवाइड करवानी होगी, खासतौर पर ग्रामीण इलाकों में।
हाँ नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, वो सारी सुविधा उनको उपलब्ध कराई जाएगी उस प्रकार से, और सारा जो है पहल पहल के माध्यम से सारा जो है उनको उपलब्ध कराया जाएगा।
हाँ, क्योंकि आपको पता है ना ग्रामीण इलाकों में दिक्कत है। हाँ,
और साथ ही हमने सिम भी उनको दे दिए हैं और टू जी बी डाटा भी हमने उनको फ्री दिया है। और जिन कंपनियों के साथ हमारा हुआ है अपना
अच्छा, टाई अप है या जिन जी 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 जी।
जिनके साथ हमारा दोनों कंपनियों के साथ टाई टाइप है, उन कंपनियों के साथ इस प्रकार की हमारी बातचीत भी है कि जहाँ स्कूलों में इस प्रकार की दिक्कत होगी तो इस प्रकार के इंस्ट्रूमेंट लगा के वहाँ पे उसका व्यवस्था करेंगे।
हम्म। अच्छा सर, एक चीज़, जब हर तस्वीर का दो, दो रुख होते हैं, टैब से कहीं ना कहीं जहाँ बच्चों को एजुकेशन में आ, या एक्सप्लोर करने में, ज्ञान बढ़ाने में फ़ायदा होगा, लेकिन कहीं ना कहीं मिसयूज़ का डर भी तो बच्चों से बना रहता है, ख़ास तौर पर दसवीं ग्यारहवीं जो ये जो उम्र है इस टाइम पे, तो क्या कुछ ऐसा प्रोविज़न किया गया है, कुछ ऐसा नियम बनाया गया है कि कोई ऐसी साइट ना खोलें या मनोरंजन का काम ना शुरू कर दें पढ़ाई के बीच में?
बिल्कुल बिल्कुल उसकी पूरी व्यवस्था की गई है।
हम्म। अच्छा।
उसमें केवल और केवल सिलेबस ही उसमें आएगा और उससे संबंधित ही वो होगा।
अच्छा अच्छा, ओके।
आप दूसरी कोई भी फेसबुक या दूसरा कुछ भी उसमें नहीं चलेगा।
हाँ, वही मैं कह रही हूँ। एग्जैक्टली, ठीक है। अच्छा सर, नियम एक सौ चौंतीस पे, हालांकि बहुत दिनों बाद चूंकि आपके साथ बात हो रही है, आपने बहुत कुछ कह भी दिया है, लेकिन चूंकि मेरे साथ आप बहुत हफ्ते बाद बैठ रहे हैं तो एक बार फिर से सारा पीछे का मैं लेना चाहूंगी। नियम एक सौ चौंतीस ए पर पहले आपने उसको वापस लिया, उसके कुछ हफ्ते बाद आ, आ, सरकार की तरफ से दिया जा रहा है कि नहीं अभी आ, जो है, आप थोड़ा बताइए कि एक बार वापस लेना, एक बार लेना, ये क्या क्यों किया गया?
नहीं, देखिए वो एक देखिए वो एक गलतफहमी क्रिएट की गई है।
हम्म।
एक टाइम में एक ही नियम रहेगा, या तो आरटीई लागू कर दो या एक सौ चौंतीस लागू कर दो, दोनों को आप कैसे लागू कर सकते, कर ही नहीं सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने विचार किया कि अगर हम एक सौ चौंतीस को छोड़ते हैं और आरटीई को अपनाते हैं तो उसमें मतलब लाभ क्या है?
हम्म।
तो उसमें जो बच्चे हैं वो पच्चीस परसेंट बच्चों का एडमिशन हम करा सकते हैं
हाँ, ठीक है।
और उन पच्चीस परसेंट बच्चों में साठ परसेंट जो खर्चा है वो केंद्र सरकार देगी।
अच्छा।
तो उसमें में ये लाभ है कि एक तो पैसा हमें सेंटर से मिलेगा और एक पच्चीस परसेंट बच्चों का एडमिशन करवाने में सफल रहेंगे, जहां एक सौ चौंतीस में हम केवल दस परसेंट बच्चों का एडमिशन करा सकते थे।
हम्म।
तो इसलिए हमने आरटीई को स्वीकार किया। जो एक सौ चौंतीस को आप दोबारा करें, दोबारा हमने बिल्कुल नहीं एक सौ चौंतीस को ना ही हमने लागू किया और ना ही हम लागू कर भी नहीं सकते, हम उसको दोनों को नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
लेकिन क्योंकि आरटीई जो है वो पहली क्लास से लगेगी, पहली क्लास के बच्चे का हम एडमिशन कराएंगे, अगले साल वही बच्चा दूसरी में जाएगा, फिर पहली में एडमिशन हो जाएगा, वो तीसरी में जाएगा, पहली में, तो ऐसे होते होते वो दस आठवीं तक वो चला जाएगा।
हम्म। अच्छा।
तो अब हमने एक विचार किया कि जो बच्चे दूसरी क्लास में से लेके बारहवीं क्लास तक के बच्चे हैं, तो वहाँ अभिभावकों को ये तो है कि आरटीई लागू कर दिया तो अच्छा लग रहा है उन्हें, लेकिन उनकी एक प्रॉब्लम है कि जो अभी बच्चे हैं उनके लिए क्या करें।
हम्म।
तो उसमें हमने एक प्रावधान बनाया दोबारा से और हमने कहा कि भाई जो बच्चे हम जो हमारे मान्यता प्राप्त स्कूल हैं उनके साथ बातचीत करके और जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं उनका एडमिशन वहाँ कराएंगे।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और हमने उस फीस को लगभग दुगना कर दिया। जो हम पहले तीन सौ रुपये दे रहे थे उसको बढ़ा के हमने सात सौ रुपये कर दिया। पहले से पाँचवीं तक जो दे रहे थे हम तीन सौ देते थे एक सौ चौंतीस में, तो हमने बढ़ा के उसको सात सौ कर दिया।
हम्म।
जो छठी से आठवीं तक हम पहले पाँच सौ दे रहे थे, उसको हमने बढ़ा के नौ सौ रुपये कर दिया। और जो दसवीं से नौवीं से बारहवीं तक हम सात सौ रुपये बढ़ा दे रहे थे, उसको हमने बढ़ा के ग्यारह सौ रुपये कर दिया। तो क्योंकि हमने अच्छा अमाउंट घोषित कर दिया उनके लिए, प्राइवेट स्कूलों के लिए, तो मेरा इसमें यकीन है कि हम बातचीत करके उन बच्चों का एडमिशन करा देंगे और काफ़ी अच्छी संख्या में बच्चों का एडमिशन।
आपको पता है ना कि अभिभावक काफ़ी नाराज़ चल रहे थे इस इसी एक नियम एक सौ चौंतीस ए के मुद्दे को लेकर कि सरकार का एक स्टैंड होना चाहिए।
नहीं, उसकी उसकी नाराजगी के मैं कारण बताता हूँ कुछ क्या है।
हाँ।
एक सौ चौंतीस ए में मतलब संपन्न वर्ग के लोग भी जिनकी आमदन ठीक ठाक थी उन्होंने भी एडमिशन करा लिया।
अच्छा।
और उसमें क्या आया कि जैसे एक बच्चे का एडमिशन इसी स्कूल में और बाद में उन्होंने एक सौ चौंतीस ए में दोबारा उसी में करा लिया एडमिशन।
तो चेक करने का भी तो सिस्टम होगा।
तो नहीं नहीं नहीं, नहीं वो फिर कंप्लेंट हमारे पास आई।
अच्छा।
तो जो स्कूलों की यूनियन है वो ये इस विषय को लेके आई कि भाई आपने जो एक सौ चौंतीस ए के तहत बच्चों को शिक्षा देने का जो आपका उद्देश्य था वो था गरीब बच्चों का।
ठीक।
अब आपने तो उसी बच्चे का एडमिशन कर दिया जो अब तक मेरी फीस देता रहा था, अब अपने आप एडमिशन करके उसकी फीस आपने माफ़ करा दी। तो हमने पिछले उसमें उसमें एक सर्वे करवाया और हमने कहा कि जिन लोगों की आमदन एक लाख अस्सी हज़ार से कम है हम उन्हीं का एडमिशन कराएंगे।
हम्म। हम्म।
तो पिछली बार हमने वो एडमिशन कराया तो उसमें ज़्यादातर वो लोग ने ज़्यादा शोर मचाया जिनकी आमदन तो ज़्यादा थी, लेकिन क्योंकि उससे बाहर निकल गए। पिछली बार उस पहले उनका कोई ध्यान इस प्रकार का रखा नहीं गया था, कुछ एडमिशन इस प्रकार के भी हुए थे। तो उस प्रकार के लोग ये आरोप लगा रहे। वास्तविकता में जो गरीब व्यक्ति है उसका हमने एडमिशन काफ़ी हद तक कराया भी है और आने वाले भविष्य में भी हम पूरा प्रयास करके एडमिशन कराएंगे।
अच्छा। जो रिमोट एरियाज़ हैं वहाँ पे जो प्राथमिक स्कूल हैं उनकी कुछ जगहों पर ऐसा है कि जहाँ पे वाकई स्कूलों की हालत खराब है।
मैं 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 आप पे ही छोड़ता हूँ बात ये, आप ही सारा सर्वे कर लो हरियाणा के स्कूलों का, आप हरियाणा के स्कूलों का सर्वे कर लो ग्रामीण का।
जी। मैं मैं वही कह रही हूँ सर, ग्रामीण इलाकों में बिल्कुल करेंगे।
और अब मैं दावे के साथ कह रहा कि देश में जहाँ सबसे अच्छी बिल्डिंग है उनमें से हरियाणा एक है, जहाँ सबसे अच्छी बिल्डिंग।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा कि सारी बिल्डिंगें ही बहुत कंप्लीट हैं, कुछ कमियां भी हैं कहीं, कुछ बिल्डिंग ऐसी भी हैं जो हमने तोड़ दी, अभी उन्हें बढ़ना है, कुछ ऐसी भी हैं जो कंडम होने वाली हैं, हैं ऐसा मैं ये नहीं कह रहा कि सारे ऐसी, लेकिन टोटल में जितनी बढ़िया बिल्डिंग हरियाणा में है, मैं दावे के साथ कह रहा
कितने परसेंट आप कहेंगे कि बिल्कुल सही सलामत हैं और इतने परसेंट?
मैं दावे के साथ कह रहा कि सत्तर परसेंट से ज़्यादा बिल्डिंग हमारी अच्छी है, कतई बहुत बढ़िया है।
अच्छा। चलिए हम कराएंगे सर्वे।
हाँ, आप सर्वे करवा लो, सत्तर से भी बल्कि मैं कहता हूँ अस्सी परसेंट बिल्डिंग हमारी अच्छी है और बहुत बढ़िया बिल्डिंग है हमारी।
अच्छा।
हाँ हाँ, ड्यूल डेस्क की मैं कहूँगा आपसे कि ड्यूल डेस्क की अभी प्रॉब्लम है, हम जल्दी टेंडर करके और जहाँ जहाँ कमी है उसको देंगे अभी, क्योंकि आप कल फिर मुझे कहोगे वहाँ दरी थी।
जो अस्थाई, हाँ हाँ, चलिए ठीक है। <laughs> नहीं, लेकिन हम ये सर्वे जरूर कराएंगे कि कितना परसेंट जो है वो एकदम सही सलामत है और किस पर काम होना है।
<laughs> हाँ, करवाओ आप सर्वे, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ। आप और दिल्ली वालों का भी सर्वे करवा लो साथ ही,
ठीक है।
आप दिल्ली वालों का भी सर्वे करवा लो, उनकी बिल्डिंग भी देख लो, हमारी बिल्डिंग भी देख लो।
नहीं, दिल्ली वालों की अगर आप बात कर रहे हैं, वो तो लगातार, वो तो लगातार हरियाणा सरकार पर बोलते हैं सर।
नहीं, दिल्ली वाले तो हर बार इस, वो दिल्ली वाले देखो, दिल्ली, दिल्ली जो है ना जी, झूठ का, झूठ का पुलिंदा है।
हाँ, वो तो कहते हैं हमारा मॉडल अपना लो।
वो अपनी बात को सिद्ध करने के लिए, हाँ मैं कह रहा, मैं झूठ का ही पुलिंदा कह रहा उसको।
नहीं, आप झूठ का पुलिंदा करके आप बच नहीं सकते।
हाँ। वो 500 करोड़ से ज़्यादा इस बात के लिए खर्च कर रहे हैं, जो बात वो कहते हैं उसी बात का प्रचार करने के लिए। आप उसमें से निकाल के देख लो कितना खर्च करते हैं। 500 करोड़ से ज़्यादा इस बात के लिए खर्च कर रहे हैं कि इसी बात को कहते रहो, बार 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 कहते रहो, कहते रहो, कहते रहो।
तो आप मानते हैं कि हाँ,
अब पिछली बार, पिछली बार हमारे पास 3.5 लाख स्टूडेंट पढ़े। दिल्ली वाले बताओ उनके पास कितने पढ़े हैं? हैं जी, हमने संस्कृति मॉडल स्कूल बढ़ाए, हमने कॉलेज बढ़ाए, वो बताए उन्हें कितने, कितने बढ़ाए स्कूल, कितने बढ़ाए। 1100 स्कूल तो सारे ही हैं उनका, टोटल 11 स्कूल हैं हमारे पास, 14,500 स्कूल हैं। हमने इन 7 साल में 71 कॉलेज कर दिए, 68 कॉलेज तो बन लिए, बन गए हमारे, जिनकी कुछ की बिल्डिंग बन गई, कुछ प्रोसेस में, और 3 आगे सीएम साहब ने कर दिए।
तो आप कहना चाह रहे हैं कि संख्या की वजह से कहीं ना कहीं आप तुलना नहीं कर सकते, ये तो हाँ,
नहीं नहीं, हम, हम ना जरूरत के हिसाब से काम कर रहे हैं। हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा कि भाई कोई भी बेटी 20 किलोमीटर से दूर नहीं जाएगी पढ़ने के लिए, और हमने आज सारे सारे कॉलेज बना दिए। हमने संस्कृति मॉडल स्कूल थे जो 22 थे कांग्रेस के टाइम में, बढ़ाया गया, अब 138 कर दिए, आगे हम 500 करने जाने लग रहे। हमने सुपर 100 में हमारे बच्चे आईआईटी में रहे, हमारे बच्चे एम्स में जा रहे, हमारे बच्चे एमबीबीएस कर रहे। वो सरकारी स्कूलों का डाटा मुझे बता दें कितने बच्चे एम्स में गए, वो सरकारी स्कूल का मुझे डाटा बता दें कि कितने बच्चे आईआईटी में गए, वो स्कूल में मुझे सरकारी स्कूल में बता दें कितने बच्चों का एमबीबीएस में।
मतलब आपके कहने का मतलब ये है कि दिल्ली सरकार जो है वो बिना मतलब का, हाँ
नहीं नहीं, वो झूठ का नहीं, अब आप तो पत्रकार हैं, आप तो आंकड़ा मंगा लो, आप अभी निकाल के देख लो कितने गए।
ठीक है,
हमने आपको बता दिया हमने क्या किया, वो भी बता दो हमने क्या किया। अब सारा दिन ये कहोगे हमारी चीज अच्छी, हमारी चीज अच्छी, वही कहते रहो दोस्तों, तो बात नहीं होती। अब वो हॉस्पिटल की बात, हॉस्पिटल की बात देख लो आप, मैं दावे के साथ कह रहा हॉस्पिटल की तुलना करें।
हर सरकार कहती है सर हमारी।
अभी आप सारे हॉस्पिटलों से डाटे मंगा लो और आपको पता चलेगा कि हरियाणा के मैक्सिमम हॉस्पिटल में दिल्ली के पेशेंट दाखिल थे कोरोना के टाइम में। अगर उनकी व्यवस्था अच्छी थी तो क्यों आए? दिल्ली बड़ा जगह है तो जाना तो नहीं, नहीं जाना तो हरियाणा के व्यक्ति को दिल्ली चाहिए था, लेकिन वास्तविकता में आप कोई हॉस्पिटल, अभी आप फोन करो, ये इंटरव्यू खत्म होने के बाद आप किसी भी सीएमओ को फोन करियो और उससे पूछियो कि आपके यहाँ दिल्ली के कितने पेशेंट थे, वो अभी आपको बता दें कितने थे।
कोरोना के टाइम पे तो हम्म
ये जमनानगर में भी पेशेंट थे दिल्ली के। तो जब ये मुसीबत आई तो उस टाइम जब एक परिस्थितियां सामान्य, जब एकदम एक कोई दिक्कत आएगी ना, उस टाइम मेरे, मेरा पता चलेगा।
नहीं सर, उस टाइम पे तो मिलके करना ही होता है। हाँ, उस टाइम पे तो सरकारों को मिलके काम करना ही था।
हैं? मैं मिलके काम करने से इनकार नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा कि दिल्ली में व्यवस्थाएं ज़्यादा हैं, पेशेंट आप कदी का इतिहास देख लो, पेशेंट दिल्ली जाता है, दिल्ली से इधर नहीं आता।
हाँ
इलाज कराने के लिए लोग दिल्ली जाते हैं, दिल्ली से <laughs> यमुनानगर नहीं आते।
समझ गई मैं। अच्छा, स्कूलों पर वापस आते हैं, चूंकि अब स्कूल पर बात कर रहे हैं। अस्थायी मान्यता प्राप्त जो स्कूल हैं उनकी संख्या भी हजार से ऊपर है, उनके लिए आपने क्या कुछ सोचा है?
नहीं देखिए, उसके एक नियम बने थे 2003 में,
हाँ हम्म
और फिर उसके बाद उसमें छूट दी, फिर छूट दी, तीसरी बार हमने भी छूट दी।
हम्म।
2003 में कोई नियम बना और आज आपके सामने कहाँ बात है कि अभी तो वो लागू नहीं, हमने काफ़ी छूट उसमें दी है और उस छूट में काफ़ी जो स्कूल है उसमें आगे।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
अब अगर नहीं आते, अब जगह की भी काफ़ी छूट दे दी, अभी कहाँ तक छूट देंगे, कहीं ना कहीं तो जाके उसको काम को रोकना पड़ेगा ना जी।
जी जी जी।
तो हमने कहा कि भाई वो या तो हमने उनको ये भी कहा कि भाई अगर आप को किसी तरीके के लोन की भी ज़रूरत है, कर्ज की भी ज़रूरत है, आप लो, सरकार आपकी मदद करेगी, लेकिन जो नॉर्म है उनको पूरा करो।
हम्म। ठीक है। अब हम शिक्षा से हटके थोड़ा सा जो दूसरे मुद्दे हैं, जैसे महंगाई, बेरोजगारी, जिस पर विपक्ष लगातार हमलावर है, कहीं ना कहीं आप अभय चौटाला को ले लीजिए, रणदीप सुरजेवाला को ले लीजिए, उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खुलासा करने के दावे तक किए हैं कि किस तरह से जो बिजली कट है, जो बेरोजगारी है, जो महंगाई है, खासतौर पर बिजली कट को लेकर उन्होंने कहा कि सरकार जो है वो अंडर टेबल काम कर रही है और जो खरीदी हो रही है वो गलत तरीके से हो रही है, तमाम चीज़ें ऐसी कही गई। तो ये तीन जो मुद्दे हैं जिस पर लगातार सरकार को घेरा जा रहा है, वेदर इट्स महंगाई, बिजली कट और बेरोजगारी, तीनों पे ही हालांकि मुख्यमंत्री भी जवाब दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री का जवाब जो है विपक्ष को पसंद नहीं आ रहा, वो लगातार आरोप लगा रही है। क्या जवाब देंगे?
देखिए देखिए देखिए, विपक्ष को बिल्कुल नहीं आएगा।
महंगाई से शुरू करते हैं सर। हाँ
मैं महंगाई पे आपको बात कर रहा।
हाँ
जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी तो महंगाई की दर साढ़े तीन परसेंट थी, और जब कांग्रेस की सरकार आई तो महंगाई की दर बारह परसेंट थी, और जब हमारी सरकार आई तो वो घट के साढ़े चार परसेंट थी, अब वो बढ़ के साढ़े छः परसेंट है।
ठीक है,
लेकिन जब कांग्रेस का टाइम था और महंगाई बड़ी, परिस्थितियां सामान्य थी, कोई किसी प्रकार का परिवर्तन उसमें आया नहीं। आप उसको देख लो, कोई परिवर्तन 2004 से लेके 2014 तो कोई परिवर्तन नहीं है, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, कुछ नहीं है, सब कुछ सामान्य स्थिति है, कोई बीमारी नहीं है। लेकिन महंगाई है बारह परसेंट। लेकिन उसके बाद हमारी सरकार आई, हमने घटाया कि उसको साढ़े चार पे कर दिया, अब साढ़े छः पे है। लेकिन परिस्थितियाँ असामान्य है। दो साल से कोरोना चल रहा, महंगाई कोई केवल भारत में नहीं है, पूरी दुनिया में महंगाई कोरोना के।
लेकिन हम तो भारत की बात कर रहे हैं।
दूसरा यूक्रेन की और रूस की लड़ाई की, उससे फर्क पड़ रहा, पूरी दुनिया फर्क पड़ रहा, केवल हमारे पे नहीं।
जी जी,
तो लेकिन और उसके बाद तीसरी बात यह है कि उनके दस साल में, उनके दस साल में कभी भी ऐसा नहीं आया कि किसी ना किसी चीज़ की ब्लैक रही।
तो मतलब अभी राहत मिलेगी नहीं। हाँ।
हमारे टाइम में रेट बढ़ा, मैं स्वीकार करता हूँ, लेकिन ब्लैक आज भी किसी की चीज़ की, एक चीज़ की भी ब्लैक आज भी नहीं है। रेट बढ़ रहा, मैं मान रहा, महंगाई बढ़ी मानता हूँ, लेकिन कांग्रेस के मुकाबले में बहुत कम है। और आने वाले टाइम में जैसी परिस्थितियां सामान्य होती जाएंगी तो निश्चित तौर से जैसे कोरोना से अब उभर रहा देश, अब व्यक्ति की आमदन बढ़ती जा रही, काम शुरू होते जा रहे, फैक्ट्री चलती जा रही और सब चीज़ चलती रही, तो स्वाभाविक है कि महंगाई कंट्रोल आ जाएगी।
अब एक आप पर ही जो आम, क्या आरोप कहूं या बताया जा रहा है लगातार, और ये हॉट टॉपिक है इस दौरान, आ, आम आदमी पार्टी की तरफ से आपकी शिक्षा पर और इसके साथ ही पूरे विभाग पर ही कहीं ना कहीं सवालिया निशान लगा दिया गया है। और नवीन जयहिंद बोले या सुशील गुप्ता बोले, लगातार आप पर हमलावर हैं।
नहीं, सुशील गुप्ता जी ने कहीं नहीं कहा, केवल नवीन जयहिंद कहता है, आप पार्टी का जो पहले अध्यक्ष रहा
नवीन जयहिंद जरूर बोल रहे हैं। हाँ हाँ, नहीं, सुशील गुप्ता शिक्षा व्यवस्था पर सवाल उठाते हैं, नवीन जयहिंद जो है वो सीधे आप पर, वो तो ये भी कह रहे हैं कि आपको मंत्री पद से भी हटा दिया जाए।
तो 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 क्या होनी चाहिए? तो मेरे से पहले तो वोट आना पड़ेगा ना, Punjab वाला मुख्यमंत्री वो प्लस टू ही है।
आप अपनी बात कीजिए, क्योंकि वो सवाल आप पर उठा रहे हैं।
<laughs> भगवंत सिंह मान जी, नहीं नहीं नहीं, वो आप पार्टी का है ना, तो आप पार्टी वाला कह रहा है कि भाई आप जो है ग्रेजुएट नहीं है, और आप आप नहीं नहीं नहीं, तो मुख्यमंत्री के पास तो शिक्षा मंत्रालय सारे ही हैं, तो Punjab का जो उनका मुख्यमंत्री है तो उसकी भी डिग्री दिखा देगा।
हाँ, आप पार्टी का नहीं, चूंकि आप शिक्षा मंत्री हैं इसलिए। जी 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 जी। हम्म
आप आप पार्टी की वजह से कह रहा मैं, क्योंकि आ, आप बात है।
समझ
और दूसरी बात यह है कि कोई नई खोज नहीं करके लेके आया वो। जब भी कोई विधायक बनता है तो वो अपने बारे में पूरी प्रोफाइल सारी सारी बताता है कि भाई मैं क्या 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 मेरी एजुकेशन कितनी है, क्या है।
जी
एक पुस्तक छपती है हु, वो पुस्तक पुस्तक छपती है हुज हू, उसमें सारा कुछ हम लिख के देते हैं।
नहीं, उसने ये कहा कि आपने गलत, हम्म हम्म
जब हम नॉमिनेशन करते हैं तब भी हम अपना सारा कुछ लिख के देते हैं।
बिल्कुल।
तो वो कोई नई खोज नहीं, तीन बार विधायक बन लिया है, मैं तीनों बार मैंने यही बात लिख के दिया कि मैं अंडर ग्रेजुएट हूँ। मैंने कहीं लिखा मैं ग्रेजुएट हूँ, मैंने हर बार लिखा कि अंडर ग्रेजुएट हूँ। मैं बीए फाइनल में था और मेरी कंपार्टमेंट थी, और उस टाइम कोई ऐसा दौर था भी नहीं, हो गया हो गया ठीक है, नहीं हो गया तो नहीं।
तो अचानक ये क्यों उठा मुद्दा?
नौकरी की नौकरी की भी नौकरी भी कोई डिमांड नहीं थी ना हमने कोई फार्म भरा था। हम अपना अपनी खेती लगे करना, अपना खेती करते रहे, खेती करते करते बाद में दिमाग में बिजनेस करेंगे तो बिजनेस करने लगे। फिर राम जन्मभूमि का आंदोलन चला तो उस आंदोलन के साथ जुड़ गए और धीरे धीरे फिर राजनीति में आ गए।
जी
तो ये एक मतलब कोई ये नहीं, उसमें वो सवाल जब उठता है जब मान लीजिए मैं अपने आप को कहता हूं कि मैं तो एम ए पी एच डी हूं और मैं नहीं हूं, फिर तो मेरे ऊपर आरोप है।
जी।
पर जब मैं कह रहा, मैंने तो कभी भी नहीं कहा बात मेरी, वो उठाएगा देख लो।
तो ये बात उठी क्यों? नवीन जयहिंद ने अचानक क्यों आप पर इस तरह,
अब नवीन जयहिंद क्या चीज है ये भी तो देख लो ना आप।
क्या चीज?
नवीन जयहिंद इसी टाइप का आदमी हो, इसी प्रकार की बातें करा, <laughs> अब इसी, इसी प्रकार की बातें उठाएगा और क्या था नवीन जयहिंद।
अच्छा जी
अब हमने एक बात कहा कि मंत्री बनने के लिए ना जी एक क्वालिफिकेशन चाहिए आदमी की, और वो क्वालिफिकेशन है सबसे पहले जनता का विश्वास।
जी।
जनता उसको अगर प्रतिनिधि बना देगी और हाउस में भेज देगी, उसके बाद अगर मुख्यमंत्री को लगता है तो उसको जिम्मेदारी देगा। अब नवीन जयहिंद जी पहले जनता का विश्वास अर्जित कर लेना,
अच्छा
तो वो तो करना पड़ेगा ना। संविधान भी यही कह रहा, तो संविधान ने ही दिया।
जी जी बिल्कुल।
और मैं दावे के साथ कह रहा, मतलब मैं ही अंडर ग्रेजुएट ऐसा नहीं, इस प्रदेश के मुख्यमंत्री, इस प्रदेश में कितने ही मुख्यमंत्री ना कितने ही मंत्री, दूसरे प्रदेशों में कितने ही मुख्यमंत्री और कितने ही मंत्री, केंद्र में कितने ही मंत्री ऐसे हैं जो अंडर ग्रेजुएट हैं।
नहीं, मेरा मेरा काम है आपसे सवाल पूछना, चूंकि नवीन जयहिंद आप पर आरोप लगा रहे हैं।
ग्रेजुएट हाँ नहीं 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 बिल्कुल बिल्कुल सही। आप वो कहोगे आप तो अंडर ग्रेजुएट हैं और आप विधानसभा के अध्यक्ष बन गए, जबकि वहाँ तो इतने पढ़े और इतने विद्वान लोग बैठे और राजनीति में भी इतने लोग बैठे जो आठ आठ बार चुन के लिए, दो दो बार मुख्यमंत्री बन लिए और कई कई बार मंत्री रह लिए, जो लोग इतने अनुभवी हैं, मतलब अनुभव के हिसाब से भी मैं तो उनके मुकाबले में कहीं भी नहीं था।
जी जी। जी जी। अच्छा, 2024 में आम आदमी पार्टी जो है हरियाणा में सरकार बनाने का पूरा दावा कर रही है। सिर्फ दावा ही नहीं, वो तो दावे के मतलब बनने के बाद उनकी प्लानिंग्स को लेकर भी वो तैयार हैं।
अगर दस पाँच दस लोगों की जमानत बचा ली तो बहुत सफलता हो जाएगी। मैं मानूंगा अगर दस लोगों की जमानत पूरे हरियाणा में बचाएंगे ना जी, तो मैं मानूंगा कि वो सफल है, मैं उनको सफल ही मान लूंगा।
क्या बात कर रहे हैं? आम आदमी पार्टी की बात कर रहे हैं। आम आदमी, अच्छा,
हाँ, मैं इतने पे सफल मान लूंगा। अगर दस बीस लोगों की जमानत बचा दी ना, जो बचा लेंगे मैं, तो मैं मान लूंगा कि वो सफल है।
वो सरकार बनाने की बात कर रहे हैं और आप कह रहे हैं जमानत बचाए,
कार की बात छोड़ दो, अगर कोई उनका दो एमएलए में बात रही <laughs> कुछ नहीं होता। ये हरियाणा है, बड़ी सूझबूझ वाला प्रदेश है, ये पॉलिटिकल सबसे जागरूक प्रदेश है। इससे ज़्यादा जागरूक मैंने समझता ये ऐसे नहीं बहता जैसे झूठ बोल के कहीं चला लिया काम, वो हरियाणा में चलने वाला नहीं। मतलब अगर वो यहाँ थे, चाहे जो शामिल है वो सारों का इतिहास उठा लो।
जो जो शामिल हो रहे हैं आप में
मैं भी आपसे कह रहा, जितने लोग ज्वाइन करे आप मेरे सामने अपनी लिस्ट पढ़ दो, मैं आपको बता दूँ सारे सारे अपनी अपनी जगह फेल है, यानी कि अपनी जगह फेल हैं और उनकी पार्टियों ने उनको निगलेक्ट कर दिया, तो उसके बाद वो वहां चले गए।
और वो गए हैं अब।
तो इस सारा का सारा जमावड़ा जो है निगलेक्ट लोगों का जमावड़ा है, जो सभी पार्टियों से निगलेक्ट कर दिए गए वो सारे के सारे आप में आ गए। अब उससे कह रहे सरकार बनाओगे, <laughs> जनता का उनके ऊपर विश्वास होता तो उसी पार्टी में नहीं रहते जिस पार्टी में थे।
जी अच्छा, लास्ट सवाल मेरा, चलिए जाते जाते अब कांग्रेस का भी बोल दीजिए, क्योंकि हाल ही में प्रदेशाध्यक्ष जो हैं वो उदयभान बने हैं और शैलजा का जाना, उदयभान का पदार्पण और कहीं ना कहीं हुड्डा गुट का मजबूत होना, क्या आपको लग रहा है कि अब आपको कांग्रेस से डरने की जरूरत है? आपको मतलब बीजेपी को?
देखिए, उदयभान जी के अध्यक्ष बनने पे मेरी उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
बिल्कुल ठीक है
खूब अच्छा काम करे, हम इकट्ठे इकट्ठे विधायक रहे दो बार, मैं चार में भी उनके साथ रहा और पिछली बार भी उनके साथ हम विधायक रहे, तो उनको मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी, काबिल नेता जी।
देखिए, ये उनकी पार्टी का अंदर का विषय है, वो नहीं बिल्कुल बीजेपी को बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है।
नहीं नहीं, मैं कह रही हूँ बीजेपी को डरने की जरूरत है ये? हाँ नहीं है, क्यों? क्योंकि अब तो मजबूत सभी बोल रहे हैं कांग्रेस मजबूत हो गई।
बीजेपी ने जितने अच्छे, देखिए बीजेपी ने जितने अच्छे काम किए, बीजेपी ने ना तो कोई परिवारवाद किया ना क्षेत्रवाद किया।
हम्म
कांग्रेस की सरकार में परिवारवाद क्षेत्रवाद जिस प्रकार से चला सारा का सारा, तो लोग अभी तक उसको भूले नहीं है।
अच्छा,
यहाँ तो कोई चीज़ नहीं है। यहाँ तो अगर कॉलेज बनेंगे तो निश्चित होगा कि 20 किलोमीटर के दायरे में कोई लड़की पढ़ने जाएगी तो वो चाहे फिर मेवात हो, चाहे सिरसा हो, चाहे जमुनानगर हो, सब जगह एक जैसा लागू होगा। डेवलपमेंट होगी तो सारी एक जैसा लागू। आज पूरे प्रदेश में आपको कोई आदमी मिला नहीं होगा ये कहते कि भाई करनाल में फालतू विकास करा लिया, किसी ने नहीं कहा होगा आपसे आज तक। सब कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री सब जगह एक जैसा विकास करा, हर व्यक्ति के साथ, किसी के साथ कोई बेईमान नहीं। जो बच्चा इंटेलिजेंट है, उसकी जात कोई है, उसकी बिरादरी कोई है, कहीं से है, उसको निश्चित तौर से उसको सफलता मिलेगी, उसको नौकरी मिलेगी, जॉब उसको मिलेगी जिसके पास काबिलियत है, किसी को कोई नहीं।
मतलब डरने की जरूरत नहीं है।
तो इन सारी बातों से जिस प्रकार से जितनी सड़कें बनी और सारे काम हुए, जिस प्रकार की डेवलपमेंट हो रही, तो जनता के मन में निश्चित तौर से ये भाव है कि ये सरकार जो है ये बिल्कुल सही सरकार है। जो एक कल्पना कहते हैं ना राम राज्य है, वास्तविकता में वो राम राज्य अगर काम कायम करने का काम किया तो आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने किया कि किसी के साथ कोई भेद, सब मारे ही हैं, कोई मारा मारे तो अलग नहीं है।
अच्छा।
उसने मारी वोट नहीं दी कोई बात नहीं, फिर भी मारा ही है वो।
अच्छा।
जब अब मुख्यमंत्री बन गए तो फिर मारा ही है। तो मुख्यमंत्री जी ने इसी भाव के साथ काम किया।
मतलब 2024 भी जो है वो सरकार।
निश्चित तौर से जनता अपना विश्वास जो है वो।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कंवरपाल जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये थे शिक्षा मंत्री कंवरपाल, जिन्होंने न सिर्फ शिक्षा विभाग बल्कि अलग-अलग विभागों और तमाम जो आरोप लग रहे हैं सरकार पर, उन पर भी खुलकर हमसे बात की। अगले हफ्ते एक और मुद्दे या एक और शख्सियत के साथ हाजिर होंगे। इजाजत दीजिए, नमस्कार।